तो आज नाइट में ही ये कम कम हजारों टन बालू निकाल लिया गया एक ही रात्रि में।
और अभी एक दिन रात में तो मेरे को यहाँ पे नीचे गार्डन लगे, रात में मैं आ गया तो वो शमशान भर लिया वो पूरा दो ढाई बीघा जगह वो।
अच्छा। आपका भी इसमें खनन क्षेत्र में रोल है, कहीं ना कहीं आप भी बजरी करवाते हैं, खनन करवाते हैं, तो ये
हमने नोक झोंक भी हुई है, लड़ाई भी लड़ी है।
दूसरा किसान के अच्छा भी है तो मर गया किसान तो मर जाएगा वो उठे खड़े तो पहले किसान ही मुझे तो कहीं गाँव की बस पानी की बहुत समस्या होगी है।
ले जा रहा प्रशासन सब पैसा ले रहे तो ये सब वेरी हो सबकी जान में ले जा रहा हुए तो।
अवैध खनन को लेकर लगातार क्षेत्रवासियों की एवं ग्रामीणों की शिकायतें जिला प्रशासन तक पहुंच रही हैं, लेकिन बजरी के अवैध खनन का न तो इसके कोई रोक पा रहा है और न ही प्रशासन द्वारा इस पर कोई ठोस ध्यान दिया जा रहा है। इस वजह से जो खनन माफिया हैं उनके हौसले लगातार बुलंद हो रहे हैं और अब वे ग्रामीण क्षेत्र में जो गांव हैं वहां पर बिलानाम ज़मीन पर भी कई जगह पर जो निजी खातेदारी ज़मीन है वहां पर भी ये माफिया पहुंच गए हैं और वहां पर अवैध खनन शुरू कर दिया है। ऐसा ही मामला rajsamand जिला मुख्यालय के पास पीपली आचार्यान ग्राम पंचायत का आज सामने आया है, जहां आप तस्वीरों में देख सकते हैं ये जैसे आज एक ही रात में यहाँ सैकड़ों टन ये जैसे यहाँ से बजरी निकाली गई है और बजरी को यहाँ से निकाल कर ले गए। अल सुबह जैसे ही बजरी निकालने की ग्रामवासियों को पता चला तो ग्रामवासी यहाँ बड़ी तादाद में मौके पर पहुँचे और यहाँ जो जेसीबी एलएनटी से जो खोदा जा रहा था और डंपरों से रेती को निकाला जा रहा था उनको पकड़ा और ग्रामवासियों के उग्र विरोध के चलते खनन माफिया यहाँ से भाग खड़े हुए। यहाँ पे जैसे जैसे ही यहाँ से खनन माफिया भागे तो उसके बाद जो एलएनटी के कुछ अवशेष भी मौके पर पड़े हुए हैं और यहाँ जो ये बिलानाम ज़मीन है यहाँ पर बड़ी तादाद में ये खड्डे हो गए हैं। ये एक ही रात में बड़ी तादाद में इस तरह से ये बजरी खनन हुआ है।
पीपली आचार्यन गांव में बनास नदी किनारे पर स्थित भूभाग पर कतिपय लोग रातों रात एलएनटी, जेसीबी व डंपर लगाकर सैकड़ों टन बजरी उठा ले गए। अल सुबह ग्रामीण उठे तो अवैध बजरी खनन करते पाया गया और आक्रोशित लोग मौके पर पहुंच गए और खनन करता डंपर ट्रैक्टर लेकर भाग खड़े हुए। भागने की आपाधापी में एलएनटी की चेन टूट गई। इस बीच एलएनटी को झाड़ियों में छिपाकर चालक सहित खननकर्ता फरार हो गए। इसके बाद ग्रामीणों ने खान विभाग के साथ ही अवैध बजरी खनन करने वालों के खिलाफ आक्रोश जताया। उसके बाद ग्रामीणों ने जेसीबी मौके पर मंगाकर जिस जगह से बजरी खनन की जा रही थी उसके रास्ते को ही खोदकर बंद करवा दिया।
अवैध बजरी खनन से आसपास के खेत धंसने का खतरा है तो भूजल स्तर में गिरावट का संकट भी है। इस दौरान पूर्व सरपंच मनोहर कीर, महेश आचार्य, लक्ष्मीनारायण सहित कई ग्रामवासी मौके पर एकत्रित हो गए। ग्रामीणों ने खुली चेतावनी दी कि अगर अब पिपले आचार्यन क्षेत्र में अवैध बजरी खनन रोकने में प्रशासन नाकाम रहा तो फिर ग्रामीणों द्वारा उग्र आंदोलन किया जाएगा।
हैं अब हमारे साथ में बहुत सारे यहाँ पर ग्रामीण भी हमारे साथ में हैं, उनसे ही बातचीत करते हैं कि आखिर ये आ, कौन सा एरिया है और आखिर ये खनन कब से शुरू हुआ है, क्या मामला है। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम है सर लक्ष्मी नारायण।
ये जो खनन हुआ है रात को कब से हुआ है, ये जगह कौन सी है, क्या एरिया?
ये मेन पीपली आचार्यन के नदी और बांडी का सेंटर का पेटा है दोनों, और ये बिना नाम ज़मीन कही जाती है।
हम्म।
काफ़ी सालों से आदमियों ने अवैध खनन करके अपने नाम बता के न जाने किस प्रकार से इन्होंने अपने खाते में करवाई है या नहीं करवाई है, करोड़ों करोड़ों रुपए का ये राजस्व है सर, बिना नाम है, बिना नाम, हाँ, इनको कमा खाने के लिए दी है।
नहीं, ये निजी निजी अच्छा बिला ना। अच्छा, आज सुबह कितनी बजे ये अवैध खनन पकड़ा गया क्या?
ये अभी पता चला, हम नदी की तरफ हाथ पग धोने के लिए निकले, डेली हम जाते हैं, तो आज नाइट में ही ये कम कम हज़ारों टन बालू निकाल लिया गया एक ही रात्रि में।
हमारे साथ में पूर्व सरपंच है मनोहर जी कीर, उनसे भी बातचीत करते हैं। आप बताएं, ये जैसे सुबह कितनी बजे पकड़ा और क्या स्थिति थी सुबह?
आ, मैं आपको बताऊं कि ये जो अवैध बजरी खनन का जो मामला अभी संज्ञान में आया है हमारे, जब ग्रामवासियों द्वारा सुबह सुबह खेत पे जाने के पश्चात ही यहाँ पे कम से कम सौ डंपर के आसपास यहाँ पे डंपर पड़े हुए थे, तो लोगों ने मुझे कॉल किया और बताया कि भाई यहाँ पे अपने जो पेयजल का जो मुख्य स्रोत है, जो यहाँ से पानी की जो पूरे गांव में पानी की सप्लाई होती है, उसी की कुछ ही दूरी पे खनन माफिया द्वारा अवैध बजरी का दोहन किया जा रहा है, जिससे मैंने मौके पे पहुंचा तब तक सभी एल एन टी जो भी डंपर थे वहां से भग चुके थे और बहुत बड़ी तादाद में एक ही नाइट में इतना बड़ा खनन आज दिन तक नहीं हुआ होगा। इससे पूर्व लोगों ने, ग्रामवासियों ने दो दिन पूर्व माननीय कलेक्टर साहब को भी इस इसके विरुद्ध ज्ञापन दिया था, लेकिन अभी तक कलेक्टर साहब की ओर से भी इसका कोई संज्ञान नहीं लिया गया है। और कल भी तहसील कुंवारिया से भी टीम आई थी और इसको मौका पर्चा देखा, लेकिन अभी इस इस पर कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। तो मैं तो यही चाहता हूं कि प्रशासन से इस मीडिया के माध्यम से बताना चाहता हूं कि इस राजसमंद क्षेत्र में सबसे ज़्यादा बजरी का अगर कहीं दोहन हो रहा है तो वो पीपली आचार्य क्षेत्र में हो रहा है। तो ये जो भी बजरी का दोहन है, चलो एक लीज क्षेत्र के अलावा भी ये लोग कहीं खेतों से खेर गैर खातेदारी ज़मीन से, खातेदारी भूमि से, बिलानाम भूमि से अवैध रूप से बजरी का खनन करते हैं और लाखों रुपए, करोड़ों के राजस्व के आय को चूना लगाते हैं। तो मैं तो प्रशासन से यही मांग करता हूं कि आप तुरंत प्रभाव पे इस कार्रवाई पे एक्शन लेवें और जो भी यहाँ के जो बजरी खनन करता है या जो भी लीज धारक है या जो भी यहाँ कृषक है जिनको ये क्षेत्र कब्जा दे रखा है, उससे जो उचित कार्रवाई कराए जिससे कि भविष्य में भी ऐसे अवैध खनन नहीं हो पावे।
इसमें खनन को लेकर जैसे कुछ चर्चा ये भी क्षेत्र में भी रहती है कि जो आप आपका भी इसमें खनन क्षेत्र में रोल है, कहीं ना कहीं आप भी बजरी करवाते हैं, खनन करवाते हैं, तो ये क्या सही है?
आ, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज ही जब गांव वालों ने एक मैसेज आया कि भाई यहाँ से अवैध बजरी खनन दोहन हो रहा है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं स्वयं आज पहली बार सात साल के बाद इस नदी के अंदर प्रवेश किया है और आपकी परमिशन से ही मैं आज यहाँ पे आया हूँ। जो भी तथ्य, जो भी आरोप जो हमारे ऊपर लगते हैं, क्योंकि हम बजरी खनन क्षेत्र के अंदर ही निवासरत हैं, तो एक लीज क्षेत्र है हमारे क्षेत्र का, तो वहाँ से जो भी अवैध बजरी खनन होती है या नहीं होती है, हमारे संज्ञान में जब भी आता है अवैध बजरी खनन का जो भी मामला होता है हम उसका विरोध करते हैं। बट राज्य सरकार से इसको परमिशन दे रखी है लीज की, तो वहाँ से वो खनन करते हैं। हमने समय समय पर इसका विरोध मैंने बहुत बार किया है, बहुत सी चीज़ों पे हमने नोक झोंक भी हुई है, लड़ाई भी लड़ी है, लेकिन एक रुतबे के आगे सब नतमस्तक होते हैं। ऐसा ही कुछ माहौल इस क्षेत्र का होता है।
चलो धन्यवाद। आपने जैसे पत्नी यहाँ पे वर्तमान में सरपंच हैं और और इनके ऊपर जो खनन की जो बात हो रही है वो निराधार बताइए कि इनके ऊपर जो भी आरोप गलत हैं, ये बजरी खनन के खिलाफ खड़े हैं और प्रशासन इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करे, ये इनकी मांग है। हमारे साथ में कुछ किसान भी मौजूद हैं, किसानों से भी बातचीत करते हैं कि ये जो अभी जो खनन हो रहा है इसके पास में बता रहे हैं कि कुआं भी है छोटा पुराना जहाँ से पूरा गांव पानी पीता था, तो क्या है ये कितना पुराना
पूरा पूरा गांव की पानी पीवा की कुड़ी है, मैंने पानी पीता और अब में पानी थोड़ा कम पड़ गयो, दूसरा सरकार कूड़ो दूसरो खोदायो और वह ज़मीन है जो वह गांव का थोड़ी सी ये कमा खावा का बात है दीदी, ये, ये तो रेती भरा दिया है।
यो अबोणो जो आज खोदियो है यानी बड़े कतरी सेटी आप या कुड़ी है?
यो खोदियो जी का तो दस हज़ार सेटी है।
दस हाथ सेटी से कतरो?
हाँ। हाँ, दस हाथ सेटी।
अणी आसपास में जो खेत है, खेत है दूसरा किसान ने कतरो फर्क पड़ रहा है?
दूसरा किसान के अच्छा भी है, मतलब मर गया किसान तो मर जाएगा वो उठे खड़े तो पैसा किसान ही मिले तो कहीं गांव की बस पानी की बहुत समस्या वेगी है।
तो जैसे कुछ भी आप रे एरिया में तो काफ़ी टाइम हो यो खनन चाल रहा है, हाँ। नरे टाइम हो खोदी रहा है ये है, तो अभी अबणो क्यों विरोध की तो
यो तो अरे पानी की कुड़ी है तो गांव की जमीन है, यानी कमा खावा का बात है या गांव की रोकावट कर धूलो नहीं भरवा दे तो ये जोरावर बाकी साथी का जोर भर दिया मन में।
अब मैं यह चीज भी है सामने है कि शमशान घाट भी है, वन्ने भी ये खोद लेगी आनी टाइप।
शमशान का घाट दी ये खोद ले गया।
अच्छा, अन्य बारे में कि पहले आप गांव वाला की कंप्लेन की थी प्रशासन ने, सरकार ने की?
और की थी पर मान्या भी नहीं आए।
अच्छा,
की थी पर मान्या भी नहीं अपने अब तो पानी की कुड़ी ने तोड़ दिया है।
तो ये नहीं अण में जब भी शिकायत की थी तो प्रशासन ही है
ले जाने वाला मन माने ले जा रहा, प्रशासन सब पैसा ले रहे हैं तो ये सब वेरी हो गई, सबकी जान में ले जा रहा हुए तो प्रशासन वाला भी ले रहे हैं, इसके लिए भरने दे रहे हैं, कहाँ पगे रोक दे रोक दे, रोकना हुआ रोके ही नहीं हुए तो।
अच्छा।
वो तो भी एक दिन रात में तो मेरे को यहाँ पे नीचे गाड़ने लगे, रात में मैं आ गया तो वो शमशान भर लिया, वो पूरा दो अढ़ाई बीघा जगह वो शमशान भर लिया।
अच्छा।
और मैं मैं आया तो फिर मेरे को तो बोला नीचे मीने क्या तुम दाब दो उनको।
हाँ, मैंने किसान कोई ऊपर
ऊपर एल एन टी राग ने खाडो खोद दो जना दबाते वो ऊपर नाक दो कई करो।
अच्छा, अच्छा। नहीं तो पूरा गांव तो आप रे पूरा गांव एक एकजुट नहीं है क्या यानी मामला?
हाँ, एक आधा है नहीं ना, जीव तो वेरियो एकजुट नहीं, एकजुट वे तो बाणो आगे है भरवा नहीं दे रहा, कटे भरवा दे रहा।
हम्म। जो जैसे देखा इन आसपास के जो खेत हैं, खेत भी बुरी तरह से नष्ट हो, हो रहे हैं और यहाँ भूजल जो इस तरह लगातार गिरता जा रहा है, इस भूजल गिरते को लेकर क्षेत्रवासी परेशान हैं। हमारे साथ में अभी जो वार्ड पंच हैं और भाजपा के वरिष्ठ नेता रहे हैं महेश जी आचार्य, उनसे जानते हैं कि ये जो खनन हो रहा है कितने पहले भी कभी गांव के आप आबादी क्षेत्र में हुआ है बिलानाम में या पहली बार है ये खनन?
ये खनन लगभग पाँच सात सालों से हो रहा है और पूर्व में केवल नदी क्षेत्र में होता था। अभी वर्तमान में जो लोग भाग अपनी खुद की ज़मीनें भी जो जिनके नाम पे है वो भी बेच रहे हैं, जो बिला नाम जितनी भी जगह है उन पर अवैध कब्जा करके उन रेती माफिया को बेच रहे हैं। रेती माफिया को बेच बेच कर लाखों रुपया ले रहे हैं। यहाँ की पूर्व की हमारी मंत्री जी किरण मासी जी ने भी इसका हमने बहुत सारा विरोध किया था, उसमें इन सबको रुकवाया था। लेकिन बाद में किरण जी मासी के जाने के बाद प्रशासन से भी हमने बात की थी। उस समय के कलेक्टर हुआ करते थे माननीय पोसवाल साहब। जब हमने पोसवाल साहब को कितनी बार लिखित रूप में दिया तो मेरे को तो ये लगता था कि पोसवाल साहब खुद उसमें शामिल थे इस रेती भरवाने में। इस प्रकार की घटनाएं हमने बार बार प्रशासन को लिख के दी थी कि भाई आप यहाँ कार्रवाई करें, लोग बाग अवैध कब्जे कर कर करके रेती माफिया को रेती बेच रहे हैं। यहाँ के कुएँ सूख गए हैं, काश्तकार पीने के आने वाले समय पर गांव के लोग बाग पीने के पानी पीने के लिए भी तरसते रह जाएंगे, खेती के लिए पानी की कमी होगी। हमने लगभग एक करोड़ रुपए की लागत से पूर्व में जब मैं सरपंच था ना, तो हमने एक एनीकट का निर्माण किया था। उस एनीकट को भी आप जाकर देखें तो इन एनीकट के आसपास ही भी भर दिया गया और एनीकट को भी तोड़ दिया गया है। इस पर रोडें जाके देखें तो यहाँ जो नई रोडें जितनी भी बन पे ऊपर डंपर चल चल के सभी रोडों को तोड़ दिया गया है।
जैसे लगातार ये जो शिकायतें भी आ रही है आपकी खनन रुक नहीं रहा है, तो कहीं ना कहीं जैसे आपके गांव की खेती है, गांव के लोग भी इसमें मिले हुए हैं क्या?
नहीं, गांव वाले पूरा प्रयास करते हैं कि प्रशासन को कहते हैं, लेकिन जब तक जो रेती माफिया बहुत दबंगई से कभी किसी को कुचलने की धमकी देते हैं, कभी किसी को मारने की धमकी देते हैं, गांव वाले बेचारे सब।
नहीं, तो इसकी कभी एफआईआर वगैरह दर्ज नहीं कराई थाने में?
एफआईआर हुई थी उस समय जब हमारे कुछ लोगों के खिलाफ उस समय केस भी लगे थे। जब पूर्व सांसद हरिओम सिंह जी से हमने सब उस समय बात की तो हमारे लोगों पर यहाँ केस लगे थे। बड़े मुश्किल से जोधपुर से उनकी हाई कोर्ट से जमानतें हुई थी। रेती
नहीं जमा देखो वो तो देखो कानून सम्मत विरोध करेंगे, ग्रामवासी एकजुट होंगे तो कहीं ना कहीं कोई केस हुआ तो उनके खिलाफ भी अगर वो जान से मारने की धमकी दे रहे हैं तो उनके खिलाफ क्यों नहीं मुकदमा दर्ज किया आप?
मुकदमे दायर किए, लेकिन बाद में प्रशासन के दबाव से या राजनीतिक दबाव से उनसे भी मुकदमे हटा दिए गए थे। चक्कर ये होता ना।
तो जैसे आपने देखा है किस तरह से पीपली आचार्यान क्षेत्र में जहां बिलानाम ज़मीन है और निजी खातेदारी ज़मीन है या शमशान के आसपास की जो ज़मीन है वहाँ पर खुलेआम बजरी का खनन किया जा रहा है। इसकी वजह से क्षेत्र का भूजल स्तर भी लगातार घट रहा है। इसके चलते क्षेत्र के लोगों में खुलकर आक्रोश है। ग्रामीणों का कहना है कि यहाँ कहीं ना कहीं जो लगातार बजरी खनन हो रहा है उसमें पुलिस प्रशासन और खान विभाग की भी मिली भगत है। निष्पक्ष जांच हो तब भी वास्तविकता सामने आएगी कि क्या ग्रामवासी जो आरोप लगा रहे हैं वो सही है या प्रशासन सही है या खान विभाग जो लीज धारक हैं वह खनन नियमानुसार कर रहा है। ये सब कुछ खुलासा प्रशासन की निष्पक्ष जांच पर ही संभव है। Laxman Singh Rathore, Jaivardhan news, rajsamand.